दोगेंबू, खुश्वा, दोस्टों ये डायलोग आपने अपने जिन्दिक में कभी न खभी ज़रूर बोला होगा, और अगर बोला नहीं होगा, तो सुना ज़रूर होगा, आपने आजपास किसी भी अपने दोस्ते के मुह से, या और किसी के ने ये डायलोग फिल्म के डिरेक्टर शेकर कपूर को सुनाया तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था बोलो यह क्या है ये कोई डायलोग है मुगेंबो खुश हुआ मुझे दो नहीं समझ जा लेकिन जावेद अक्तर सहाब ने अच्छी तरह समझाए कि ये डायलोग हिट होने वादा है एक समय आएगा कि जब भी कोई खुश होगा पब्लिक के बीच में घर में एक बात जरूर बूलेगा मुगांबो खुश होगा और राइटर जावेद अक्तर सहाब मिंभिके निर्देशक मिस्टर इंडिया निर्देशक शेकर कपूर को कंवेंस भी कर लिया कि इस डायलोग इन गो अर आज अब पत्ता है आपको ऑभा जब ये फिल्म के शूटिंग शूरू ह disturbed इंडिया कि फिल्म में था यह नहीं होगा लेकीन की शूٹिंग शुरू हो गई अक्सर के दौरान डरकर 교 평mal साहब जावब अक्षा डाप्र सह पूंश in कि बाइँ मेरे विलन का क्या हुआ क्या सोचा कि ऑपो होगा क्या क्या कराब हो गाद असका और l अच्छा विलन ही रखेंगे देखते हैं क्या बनता है अनियुज कपूर के भाई बोनी कपूर कुरूसर थे अनियुज कपूर की थी श्रीदेवी की भी थी तो श्यूटिंग लगातार चल रही थी कुछ सीन तो ऐसे पिक्चराइज हो गए थे इसमें विलन के आदमी लोग अकर अनियल कपूर से लड़ाई जहडा करते हैं धमकी देते मार पिट करते हैं और फिर वापस चले पिट पिटांकर लेकिन जो आदवं देने वाला थे विलन गुंडों को उसका आता पता नहीं था और गुंडे बेचारे मुफ्त में मार खा रहे थे और एक वक्त ऐसा आया जब सारे सीन पिक्चराइज हो गए लेकिन विलन का करदार रहे तब शेखर कपूर साब ने जावेद अक्तर साब से कहा कि भाई क्या हुए मेरे विलन क मगैमबरा और उसका तक्या किम खुश होगा जैसे जावेद अक्तर साब ने कहा कि मगैम खुश होगा ये विलन का तक्याक एक और तो शेखर कपूर साब को समिंज में नहीं यह नहीं लेगा लेकिन जावेद साब ने उनको शेकर कपूर साब को अच्छी तरह समझाया जीडियालॉग हीट होगा और जेगर कपूर ने भी जावेद अक्षे साब की बात का मान रखा मानें उनकी बात को और यह विलन का तकिय कलांम रखा गया मौगरेंबोग खुश हुआ और हिट हुआ और आज तक हिट है तो दोस्तों ऐसा होता है कि फिल्म की 75% शुटिंग हो जाती है और जिस करदार को दर्शुकों ने सबसे ज़्यादा पसंद किया उसकर कुछ पता ही नहीं होता जैसे ही वह Mr. India फिल्म है तो तो उसे ऐसे बनती है फिल्म हम जब देखते हैं तो हमें लगता है कि वा पूरी तयारी की गई होगी पहले बिलेन का नाम रखा होगा बिलेन ऐसा हो लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि लास्ट मूमेंट पे फिल्म में कुछ चीजे डाली जाती है और वही चीजे हिट हो जाती है जैसे फिल्म डॉन में ये गाना भी फिल्म कंप्लीड होने के बाद ही फिल्म में डाला गया था और यहीं गाना फिल्म को हिट कर गया तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे और भी किस्से हमारे पास मौजूध हैं बॉलिविट के जो हम आपके जाते हैं तो हमारे चैनल बॉलीविट चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे अगले वीडियो को इंफिजार करिए और एक बात याद रखेंगे इस वीडियो के बाद एक विज्ञापन फिल्माइगा उसे पूरा देखेंगा और जब मेरा अगला वीडियो आप लोग देख झाल को